हेलो एवरीवन, मेरा नाम Najeeb Khan है और ट्रांसफर ऑफ Property Act 1882 की सीरीज में ये मेरा इलेवेंथ लेक्चर है या ये मेरी इलेवेंथ वीडियो है। आज की इस वीडियो में हम लोग जानेंगे ट्रांसफर ऑफ Property Act के अंदर सेक्शन 10 के बारे में। ये जो सेक्शन 10 है टीपीए का, ये डील करता है कंडीशन यानी ऐसी कोई शर्त, रिस्ट्रेनिंग जो रोक रही है alienation को। alienation का मतलब प्रॉपर्टी के फर्दर ट्रांसफर होने को या प्रॉपर्टी को फर्दर डिस्पोज ऑफ करने से रोक रही है। जैसे फॉर एग्जांपल हमने आपको कोई प्रॉपर्टी गिफ्ट में दिया और उसके ऊपर यह शर्त लगा दिया कि अब आप इस प्रॉपर्टी को कभी नहीं बेच सकते हो। हम क्या कर रहे हैं, एक कंडीशन लगा रहे हैं जो रिस्ट्रेन कर रही है प्रॉपर्टी के alienation को, प्रॉपर्टी को फर्दर ट्रांसफर करने को। आपको गिफ्ट में प्रॉपर्टी दिया, शर्त लगा दी कि अब आप उसको कभी नहीं बेच सकते हो, तो हम एक शर्त लगा रहे हैं जो रिस्ट्रेन कर रही है प्रॉपर्टी के आपका जो पावर ऑफ alienation है उसको ट्रांसफर करने का, उसको रोक रही है। उसी तरीके से हम शर्त यह भी लगा सकते हैं कि हमने आपको कोई प्रॉपर्टी बेची, बेचने के साथ यह शर्त लगा दी कि अब आप इस प्रॉपर्टी को सिर्फ एक स्पेसिफिक बंदे को ही बेच सकते हो। हम क्या कर रहे हैं, आपका पावर ऑफ alienation आप जिसको चाहो दो, आप जिसको चाहो ट्रांसफर करो, जब तक चाहे इस्तेमाल करो। तो हम क्या कर रहे हैं, आपका जो पावर ऑफ alienation है उसको रिस्ट्रेन कर रहे हैं शर्त लगा के। ये बहुत तरीके की शर्त हो सकती है, शर्त इस तरीके की भी हो सकती है। हमने ये कहा कि ये प्रॉपर्टी तो हम आपको ट्रांसफर कर रहे हैं, लेकिन अगर आपने इस प्रॉपर्टी को कभी भी बेचा तो इसमें 95% जितना भी पैसा आएगा, जितना भी पैसा आपको मिलेगा इसको बेचने पे, 95% आप चैरिटी पे दोगे। तो हम किस बात का आपको बेच रहे हैं, किस बात का ओनर बना रहे हैं? ओनर होने का क्या मतलब होता है? जब प्रॉपर्टी हम ट्रांसफर करते हैं, प्रॉपर्टी के साथ सारे लीगल इंसिडेंट्स, सारे इंटरेस्ट ट्रांसफर हो जाते हैं। मालिक होने का क्या मतलब हुआ कि आप उसको जैसे चाहे एंजॉय करें, जब तक चाहे एंजॉय करें, जैसे चाहे उसको डिस्पोज ऑफ करें, जिसको चाहे दे दें। लेकिन अगर हम उसको रिस्ट्रेन करेंगे तो क्या हम कर रहे हैं, कंडीशन रिस्ट्रेनिंग alienation की ऐसी शर्त लगा रहे हैं जो प्रॉपर्टी को फर्दर ट्रांसफर करने से, फर्दर डिस्पोज ऑफ करने से रोक रही है। उसी चीज के ऊपर ये सेक्शन 10 डील करता है, which means such conditions which restrains transfer of property. अब वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर अभी तक आपने मुझे Facebook, Instagram और Twitter के ऊपर फॉलो नहीं किया है तो जल्द से जल्द फॉलो कर लीजिए। Instagram पे मेरी आईडी है najeebkhan11, जो आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन के अंदर मिल जाएगी। देखिए अब आगे बढ़ते हैं हम लोग। सबसे पहली चीज हम लोग ये समझ लें कि अगर किसी प्रॉपर्टी के हम मालिक होते हैं तो हम उस पर जैसी चाहे शर्त लगा सकते हैं। हम उसके ऊपर सामने वाले को देने के दौरान शर्त लगा सकते हैं। शर्त लगाना वैलिड होता है, शर्त लगाने में कोई प्रॉब्लम नहीं। इसीलिए सेक्शन 10 में क्या है, कंडीशन रिस्ट्रेनिंग alienation, ऐसी शर्त जो रोक रही है, अदरवाइज आप शर्त लगाते हैं तो कोई प्रॉब्लम नहीं है।
प्लस उसके साथ साथ ये भी देखना पड़ेगा कि जो शर्त आप लगा रहे हैं वो कानूनी तौर से वैलिड है कि नहीं। ऐसा नहीं कोई अपराध करने को आप शर्त लगा दें तो फिर वो गलत शर्त हो जाएगी, ठीक है। तो हमें ये भी चीजें देखना पड़ेगा। तो कंडीशन जो है कई तरीके की हो सकती है, जैसे एक कंडीशन प्रेसिडेंट हो गई, एक कंडीशन सब्सीक्वेंट हो गई। एक कंडीशन यानी उस शर्त को आप पूरा करेंगे तभी प्रॉपर्टी आपके पास जाएगी। जैसे फॉर एग्जांपल हमने कहा कि ये प्रॉपर्टी हम आपको दे रहे हैं, लेकिन उस शर्त पे अगर आप लॉ में टॉप करेंगे, यानी अगर आप लॉ में टॉप करेंगे तब ये प्रॉपर्टी आपकी हो जाएगी। ये क्या है? Condition precedent. जब आप इस शर्त को पूरी करेंगे तो ये प्रॉपर्टी आपके पास जाएगी। तो ये क्या है? Condition precedent. दूसरी एक कंडीशन है कंडीशन सब्सीक्वेंट। हमने आपको कोई प्रॉपर्टी ट्रांसफर कर दिया और कहा कि इस प्रॉपर्टी को तो हम ट्रांसफर कर रहे हैं, लेकिन दो साल के अंदर, इस प्रॉपर्टी के ट्रांसफर करने के दो साल के अंदर आपको ज्यूडिशियल सर्विसेज निकालना है। ये क्या है? Condition subsequent. इसी के साथ साथ एक कोलैटरल भी हम लोग कंडीशन लगा सकते हैं। जैसे प्रॉपर्टी हमने आपको ट्रांसफर करा, हमने कहा ये आप, आपके पास तब तक रहेगी जब तक आप इसमें रहेंगे। अब यहां पे एक चीज समझने वाली है कि अगर मान लीजिए कि हमने कोई गलत वॉइड कंडीशन लगा दिया, जैसे फॉर एग्जांपल कि हमने आपसे यह कहा कि ये प्रॉपर्टी हम आपको ट्रांसफर कर रहे हैं, लेकिन एक शर्त पे आपको सी का मर्डर करना पड़ेगा। ये प्रॉपर्टी हम आपको ट्रांसफर कर रहे हैं, एक शर्त पे आपको सी का मर्डर करना पड़ेगा। अब यहां पे जो हम शर्त लगा रहे हैं ये वॉइड कंडीशन, और जो हमने कहा कि आपके पास हम प्रॉपर्टी ट्रांसफर कर रहे हैं, आपके पास प्रॉपर्टी ट्रांसफर नहीं होगी क्योंकि कंडीशन जो है वो वॉइड है। कंडीशन वॉइड हुई तो ट्रांसफर भी फेल हो गया, प्रॉपर्टी आपके पास नहीं जाएगी। लेकिन अगर यही सेम केस ऐसा सोचिए कि हमने आपको कोई प्रॉपर्टी ट्रांसफर करी और उसके अंदर ये एक शर्त लगा दिया कि प्रॉपर्टी तो हम आपको ट्रांसफर कर रहे हैं, लेकिन इसके ट्रांसफर होने के दो साल के अंदर आपको सी का मर्डर करना पड़ेगा। जो कंडीशन लगाया वॉइड हो गई, लेकिन जो हमने आपको ट्रांसफर करा वो वैलिड रहेगी, उस पे ट्रांसफर पे इसका इफेक्ट नहीं पड़ेगा। जो कंडीशन है उसका इफेक्ट इस ट्रांसफर पे नहीं पड़ेगा। तो यानी अगर कंडीशन सब्सीक्वेंट है और वो कंडीशन मान लीजिए वॉइड है किसी तरीके से, तो जो हमने ट्रांसफर करा है आपको प्रॉपर्टी उसके ऊपर इसका इफेक्ट नहीं पड़ेगा, आप उसके मालिक बन गए, आप जैसे चाहो इस्तेमाल करो। पहले वाले में क्या हो रहा, अगर कंडीशन प्रेसिडेंट हमने कोई ऐसी कंडीशन लगाई जो कंडीशन वॉइड हो रही है, तो पहली चीज तो कंडीशन फुलफिल ही नहीं हो, तो प्रॉपर्टी आपके पास नहीं जाएगी, आप उसके मालिक नहीं बनोगे, वो कंडीशन प्रेसिडेंट इसमें हो रहा है। लेकिन अगर कंडीशन सब्सीक्वेंट में हमने कोई ऐसी शर्त लगाई कि प्रॉपर्टी आपको ट्रांसफर कर दिया, लेकिन ये कह दिया कि प्रॉपर्टी के ट्रांसफर होने के दो साल के अंदर आपको सी का मर्डर करना पड़ेगा, तो कंडीशन वॉइड है लेकिन ट्रांसफर वैलिड होगा। ये चीज ध्यान रखिएगा इन दोनों पॉइंट में। अब आपको सेक्शन टेन बहुत आसानी से समझ में आ जाएगा। देखिए यही चीजें इसके अंदर बताई गई हैं। Condition precedent is that condition which is prior to the transfer of property and whether the transfer would take place or not is itself dependent on that condition. ये बता रहा है कि कंडीशन प्रेसिडेंट वो कंडीशन होती है which is prior to the transfer of property. Property के ट्रांसफर होने से पहले उसको फुलफिल करना जरूरी होता है। अब प्रॉपर्टी ट्रांसफर होगी या नहीं होगी वो तो डिपेंड करता है कि कंडीशन वैलिड है कि वॉइड है, पहली चीज। दूसरी चीज, अगर कंडीशन लगी है तो आप उसको फुलफिल करते हैं या नहीं करते हैं, तो ये डिपेंड करता है, itself dependent on that condition. For example, A transfers rupees 500 to B, A जो है बी को 500 रुपए देता है इस शर्त पे that she shall murder C. The transfer is void, the transfer of property will not take place, क्योंकि जो कंडीशन लगी हुई है मर्डर करने की ये इलीगल है, गैर कानूनी है, अपराध है, तो कंडीशन अगर वॉइड हो गई कंडीशन प्रेसिडेंट तो ट्रांसफर नहीं होगा प्रॉपर्टी का। क्लियर? आगे बढ़ते हैं हम लोग। देखिए अब आया condition subsequent. A condition subsequent is a condition which is which is required to be fulfilled after the transfer of property. Condition subsequent, subsequently property transfer कर दिया, उसके बाद आपको फुलफिल करना है, has already taken place. If a condition subsequent is void, the condition fails. Condition subsequent आपने लगाई है तो कंडीशन ही फेल होगी, but the interest created by the transfer is not affected. जो आपने प्रॉपर्टी को ट्रांसफर किया है वो अफेक्ट नहीं होगा, ठीक है। While if a condition precedent is void, the transfer fails. लेकिन कंडीशन प्रेसिडेंट के केस में क्या है कि अगर जो कंडीशन प्रेसिडेंट आपने लगाया है वो वॉइड कंडीशन है तो ट्रांसफर भी फेल हो जाएगा। फॉर एग्जाम्पल, अब देखिए इस इलस्ट्रेशन को देखिएगा, हम इलस्ट्रेशन से आप लोगों के बहुत सारे डाउट्स क्लियर हो जाएँगे देखने से। हम्म, देखिए for example, A makes a gift of his field to B. A जो है अपनी फील्ड गिफ्ट पे बी को देता है इस शर्त पे that he sets fire to C's haystack, कि वो सी के हे स्टैक पे, हे स्टैक जो सूखी घास आपने देखी होगी खेतों में इकट्ठा कर दी जाती है उसी को हे स्टैक कहते हैं। तो ए ने गिफ्ट दिया अपनी फील्ड बी को इस शर्त पे कि वो सी के हे स्टैक पे आग लगाए। This is a void condition, ये वॉइड कंडीशन है, वॉइड कंडीशन प्रेसिडेंट है, एंड the gift fails, क्योंकि कंडीशन जो है वो वॉइड है तो गिफ्ट भी फेल होगी, गिफ्ट नहीं जाएगी। अब ए ने जो बी को गिफ्ट दिया है बी के पास गिफ्ट नहीं जाएगी। A makes a gift of his field to B with a proviso, इस कंडीशन के साथ that if he does not within a year, property transfer करने के बाद, गिफ्ट देने के बाद ये शर्त लगाया कि एक साल के अंदर If not within a year year's time set fire to C's haystack, the gift shall be void. Gift दिया ए ने बी को और ये शर्त लगा दिया कि उसको देने के एक साल के अंदर अगर तुमने सी के हे स्टैक पे आग नहीं लगाई तो ये गिफ्ट वॉइड हो जाएगी। तो क्या हुआ यहाँ पे असर इसका? This is a void condition subsequent, the gift is a good gift. इसका असर गिफ्ट के ऊपर नहीं पड़ेगा, गिफ्ट वैलिड हो जाएगी। वो भले ही उसने सोच के करा हो कि गिफ्ट वॉइड हो जाएगी तो प्रॉपर्टी वापस चली आएगी मेरे पास, लेकिन gift is a good gift and is not affected by the void condition. ये सबसे बड़ा डिफरेंस है कंडीशन प्रेसिडेंट और कंडीशन सब्सीक्वेंट के ऊपर। अगर आपने इसका कॉन्सेप्ट समझ लिया, आप बहुत आसानी से प्रिलिमिनरी एग्जामिनेशन के अंदर जो क्वेश्चन पूछे जाएँगे इलस्ट्रेशन बेस्ड, आप बहुत आसानी से समझ जाएँगे कि यहाँ पे प्रॉपर्टी किसके पास जाएगी, ये वॉइड हुई या नहीं हुई, ये ट्रांसफर वैलिड है या नहीं है। आगे बढ़ते हैं। Thus a condition subsequent affects the interest of the transferee after the transfer. And section 10, अब ये जो सेक्शन 10 जो हम लोग पढ़ने जा रहे हैं, ये section 10, 11, 12 and 17 of the act deals with condition. तो अब ये जो सेक्शन हम लोग पढ़ने जा रहे हैं ये कौन सी कंडीशन से डील करता है? कंडीशन सब्सीक्वेंट, यानी कि अगर वॉइड कंडीशन हुई तो कंडीशन ही वॉइड रहेगी, ट्रांसफर वैलिड रहेगा। ये कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया अब आपका। In these sections certain conditions subsequent have been declared void. इस सेक्शंस के अंदर बताया जा रहा है कि कुछ कंडीशंस को वॉइड डिक्लेयर कर दिया गया। तो अगर कंडीशंस वॉइड डिक्लेयर हो गई, कंडीशन सबसीक्वेंट है, तो क्या होगा? Transfer valid, condition void. Void condition subsequent has no effect and the transferee is not bound by it. ठीक है, इतना क्लियर है। आगे बढ़ते हैं अब हम लोग। Section 10 deals in condition restraining alienation which is condition subsequent to transfer. तो यानी सेक्शन 10 जो है ये कंडीशन सबसीक्वेंट के ऊपर डील करता है। अब देखिए हम लोग इसको बेयर एक्ट की लैंग्वेज में पढ़ते हैं। अब आपको चीजें अपने आप से समझ में आने लगेंगी। देखिए क्या कह रहा है, सेक्शन 10 डील कर रहा है कंडीशन रिस्ट्रेनिंग alienation, वो शर्तें जो प्रॉपर्टी के alienation पे, alienation जैसे एलियन होता है पराया, प्रॉपर्टी को पराया करने से, ऐसी कोई शर्तें जो प्रॉपर्टी को पराया करने से रोक रही हैं, alienation करने से रोक रही हैं। ये क्या कह रहा है, वेयर प्रॉपर्टी is transferred, जहां प्रॉपर्टी ट्रांसफर हुई है, सब्जेक्ट टू अ कंडीशन, जिसमें एक कंडीशन लगाई गई है, प्रॉपर्टी को आपने ट्रांसफर किया है उसमें ऐसी शर्त लगाई है या लिमिटेशन लगाई है जो एब्सोल्युटली, ये वर्ड इंपॉर्टेंट है, इसलिए इंपॉर्टेंट है कि जो शर्त आपने लगाया हो वो एब्सोल्युटली रोक रही हो सामने वाले को अपना इंटरेस्ट ट्रांसफर करने से, डिस्पोज ऑफ करने से। लेकिन अगर वो पार्शियली है, एब्सोल्युटली नहीं, पूरे तरीके से नहीं है, थोड़ी बहुत रुकावट है, तो इसका मतलब है कि वो वैलिड है, क्योंकि देखिए ये कह रहा है एब्सोल्युटली पूरी तरीके से रिस्ट्रेन कर रही हो।
Absolutely restraining the transferee or any person claiming under him from parting with or disposing of his interest in the property. The condition or limitation is void. तो अगर कंडीशन या लिमिटेशन वॉइड होती है, कंडीशन सबसीक्वेंट है, तो हमें पता है कि प्रॉपर्टी तो ट्रांसफर हो गई, अब कुछ नहीं हो सकता, प्रॉपर्टी तो गई। शर्त भले ही वॉइड थी, जो इंसान ट्रांसफर कर रहा होगा उसने सोचा होगा कि बिना इस शर्त के पूरा करे प्रॉपर्टी उसके पास नहीं रहेगी, अब वो गया, क्योंकि कंडीशन सबसीक्वेंट अगर वॉइड हो गई तो प्रॉपर्टी ट्रांसफर हो गई, जिसके पास चली गई अब वो उसकी हो गई, वो जैसे चाहे इस्तेमाल करे। अभी कह रहा है एक्सेप्ट, लेकिन कह रहा है कुछ, कुछ जगह पे कुछ एक्सेप्शंस है, वहां पे आप जो है ऐसी शर्तें लगा सकते हैं जहां पे ट्रांसफरी का जो पावर है उसको आप रिस्ट्रेन कर सकते हैं, रोक सकते हैं कि वो उसको फर्दर ट्रांसफर ना कर पाए, उसके जो राइट ऑफ alienation है, पावर ऑफ alienation, उसको रोक सकते हैं। किस केसेस में? In the case of lease where the condition is for the benefit of the lessor. अगर लीज का केस है, पट्टे का केस है, आपने मतलब किराएदारी का केस है, सामने वाले को किराए पे दिया है, अब किराएदार को आपने दिया तो भाई आप तो उसके मालिक हैं, जब आप मालिक हैं तो आप उसके ऊपर शर्त बिल्कुल लगा सकते हैं कि भाई मैं तुम्हें रहने के लिए दे रहा हूं, ऐसा ना उठा के तुम किसी और को दे दो, या मैं तुम्हें रहने के लिए दे रहा हूं, ऐसा ना करना कि तुम सब लीज पे दे दो, किसी और को इसमें बसा दो रहने के लिए। मैं रोक सक-, मैं रोक सकता हूं यहाँ पे, आप अपना चीज अपने इंटरेस्ट को उसमें ट्रांसफर नहीं कर सकते। तो यहाँ पे मैं अगर शर्त लगाता हूं तो ये वैलिड है क्योंकि ये इसके एक्सेप्शन में आ रहा है। उसके साथ साथ those claiming under him provided that, provided that property may be transfer to और for the benefit of a woman. आप किसी औरत के लिए भी प्रॉपर्टी ट्रांसफर कर सकते हो, not being a Hindu, Mohammedan, Buddhist, क्योंकि इनके पास इनके अपने पर्सनल लॉज हैं। So that she shall not have a power, इस रेस्ट्रिक्शन के साथ कि उसके पास ये पावर नहीं होगा, पावर कि वो ट्रांसफर कर पाए। ड्यूरिंग हर मैरिज, अपने शादी के दौरान, मैरिज के टाइम, टू ट्रांसफर और चार्ज the same और हर बेनिफिशियल इंटरेस्ट देयरइन। ठीक है, तो ये दो इसके एक्सेप्शन है, एक मैरिड वुमेन का एक्सेप्शन है और एक लीज का एक्सेप्शन है। देखिए अब हम लोग इसके अंदर कुछ इलस्ट्रेशंस देखते हैं जिससे और हमें अच्छे से चीजें क्लियर हो जाएगी। देखिए, A sells his house to B with a condition that B cannot transfer this house to anyone except C. The condition is void because C may be a, may be chosen as a person who may never purchase the property. Hmm. A sells his house to B with the condition that B cannot transfer this house to anyone except C. The condition is void. अब आपके दिमाग में एक सवाल ये आएगा कि ये फॉर्मूला क्या है पता करने का कि ये एब्सोल्युटली रिस्ट्रेन किया जा रहा है या पार्शियली रिस्ट्रेन किया जा रहा है। तो देखिए इसके लिए डीड को देखा जाएगा, उसके पूरा जो डीड बनी है, जो सौदा हुआ है, जो शर्तें लगाई, उसको एज अ होल एनालाइज किया जाएगा कि इसमें एक्चुअली में एब्सोल्युटली रोका जा रहा है कि इसमें पार्शियली रिस्ट्रेन किया जा रहा है। ठीक है, उसको देखने के बाद इस कंक्लूजन पे आया जाएगा कि ये एब्सोल्युटली रिस्ट्रेन है या पार्शियली रिस्ट्रेन है। तो इसका कोई फॉर्मूला नहीं है जिसके बेसिस पे हम ये जज कर पाए। दूसरा, A testator makes a will of a certain properties in favor of his son with the condition that if he sold it during the lifetime of his wife, she will have an option of purchasing the property at the rate of one-fifth of the market value. This condition is an absolute restraint on the power of legatee. A husband, एक अगर जैसे एक केस में हस्बैंड ने सेटल करी अपनी properties on his wife subject to a condition की वो कभी ट्रांसफर नहीं कर सकती बिना उसके कंसेंट के, तो इसको क्या माना गया? This condition is a void as it takes away the power of alienation of the wife absolutely. अब देखिए जैसा भी हमने आपको बताया कि सेक्शन 10 के अंदर क्या वर्ड एक्सप्रेशन इस्तेमाल हुआ है, एब्सोल्युटली रिस्ट्रेनिंग। तो अब हमें इससे पता चला कि एब्सोल्यूट और पार्शियल रिस्ट्रेंट इन दोनों में एक फर्क है। Under section 10 absolute restraints are declare void. तो सेक्शन 10 के अंदर जो एब्सोल्यूट रिस्ट्रेंट करना है उसको वॉइड डिक्लेयर किया गया, ना कि पार्शियली। थोड़ी बहुत कंडीशंस आप लगा सकते हैं जो पार्शियली रिस्ट्रेंट कर रही हो ट्रांसफरी को। However, partial restraints may be allowed, and whether a condition amounts to a total or partial restraint depends upon the substance, the real effect of the condition, and not the form of words lying down in the condition. जैसे और कुछ इलस्ट्रेशन हम लोग देखते हैं जिससे हमें समझ में आ जाएगा कि पार्शियल रिस्ट्रेंट और एब्सोल्यूट रिस्ट्रेंट में क्या फर्क होता है। A condition that transferee shall not transfer the property by way of gift is a partial restraint and thus valid. तो जैसे इसके अंदर बताया जा रहा है कि, कि अगर खाली आपने इस तरीके की एक शर्त लगाई कि ट्रांसफरी जो है उस प्रॉपर्टी को हर तरह से इस्तेमाल कर सकता है, हर तरह से डिस्पोज ऑफ कर सकता है, हर तरह से ट्रांसफर कर सकता है, लेकिन सिर्फ बाय वे ऑफ गिफ्ट नहीं दे सकता है, तो इसको पार्शियल रिस्ट्रेंट माना गया। फिर उसके बाद where the transferor stipulates that the property can be sold by the transferee only at a fixed price. देखिए जहां पे ट्रांसफरर जो है, जो प्रॉपर्टी ट्रांसफर कर रहा है, वो कोई ऐसी शर्त लगाता है कि property can be sold only by the transferee only at a fix price, कि वो सिर्फ एक फिक्स प्राइस पे बेची जाएगी, fix fix price specified by him, जो प्राइस उसने बताया है। हम आपको प्रॉपर्टी ट्रांसफर कर रहे हैं, उसके साथ ये भी बता रहे हैं कि आप इसको ट्रांसफर नहीं कर सकते हो, लेकिन करोगे तो सिर्फ एक फिक्स प्राइस पे जो मैंने बताया है, स्पेसिफाइड बाय हिम बिफोर हैंड। और where he direct that the property should be transferred for no consideration, या बोल दिया कि प्रॉपर्टी को बिना किसी कंसीडरेशन के ट्रांसफर करा जाएगा, या इसके साथ साथ और that out of the sale proceeds something has to be paid to a specific person, या जो भी आपको बेचने के बाद पैसा आएगा वो किसी स्पेसिफिक पर्सन को देना पड़ेगा, और for a specific purpose like charity it is an absolute restraint and thus void. तो अगर हमने ये, ये सारी शर्तें लगा के आपको कोई प्रॉपर्टी दिया है तो ये सारी शर्तें वॉइड हो जाएँगी। आप उसका पैसा चाहे खुद खाओ ना खाओ, इस्तेमाल करो ना करो, कोई मतलब नहीं, क्योंकि ये शर्तें वॉइड हो गई हैं, क्योंकि ये कंडीशन सबसीक्वेंट है, इसका आपके ट्रांसफर पे कोई असर नहीं पड़ेगा, आप जैसे चाहो इस्तेमाल करो। A sells a house to B for rupees 10,000 with the condition that if in future B wants to sell it, 50% of the consideration should be given to charity or should be given to the transferor's sister or any other relative. This condition is void. B may sell it to anyone and keep the entire consideration. अगर ऐसी आप कोई शर्त लगाते हैं, a condition that a transferee shall not transfer the property for a period of 3 years, तो इसको पार्शियल रिस्ट्रेंट में काउंट किया गया है, ठीक है। लेकिन अगर आपको ऐसी शर्त लगा देते हैं कि 20 साल तक ना करो, कोई प्रॉपर्टी हमने आपको दिया और लगा दिया शर्त कि 20 साल तक नहीं ट्रांसफर कर सकते हो, तो इसको एब्सोल्यूट रिस्ट्रेंट माना गया। It was held to be an absolute restraint. If the restraint is for a short time and is coupled with a benefit to the transferor, such as an option of repurchase, option of repurchase को अगर लेके कोई आप शर्त लगाते हैं जिसमें ट्रांसफरर ये शर्त डालता है कि मैं उसको खरीद लूँगा कुछ कम ही कम वक्त में, बहुत लंबा वक्त ना हो, तो इस तरह की शर्तें वैलिड है। It is valid restraint. A condition that transferee shall not transfer the property to any member of a particular person, family or to a particular person only is a partial restraint and thus valid. आप इस तरीके की भी शर्तें लगा सकते हैं। कोई प्रॉपर्टी है भाई, अब आदमी की एक कम्युनिटी होती है, एक घर खानदान होता है, आप शर्त लगा सकते हैं कि अपने खानदान के बाहर नहीं ट्रांसफर करो या अपनी कम्युनिटी के बाहर ट्रांसफर नहीं करो, तो इस तरह की शर्त वैलिड है। As to the condition that a property should be sold only inside the family, it depends upon the facts and circumstances of the case. आमतौर पे ये वैलिड है। If the, जैसे एक केस था, काफी इंपॉर्टेंट केस है, आप लोग इसको याद कर सकते हो। हालाँकि ये नोट्स हम शेयर कर देंगे ऑलरेडी ऐप के ऊपर मेरे, आप लोग वहाँ से देख लीजिएगा इसको। अब्बास बंदी बीवी का, इसी के अंदर ये हुआ था। If the condition is that the transferee should not sell it outside his family or even community, then it will be valid condition provided that both transferor and transferee are members of the same family or community. But if the transferor himself sell the property to an outsider, he cannot put a condition that binds the transferee to sell the property only to a members of the transferor's family.
Restraint on alienation in compromise, अगर आपका कोई पार्टीशन हुआ है, फैमिली में कोई कॉम्प्रोमाइज हुआ है, आपसी मान लीजिए कोई बंटवारा हुआ है, उसके अंदर कुछ कॉम्प्रोमाइजेज हुए हैं, उसके अंदर आदमी बहुत सारी शर्तें लगा देता है कि भैया ठीक है मैं इसमें रहूँगा, नाम तुम्हारे रहेगा, जब तक हम जिंदा हैं तब तक हम लोग रह लें, और जब तक हम रह रहे हैं तब तक आप उसको बेच नहीं सकते हो। तो अब जब तो भी तो हम आपके पावर ऑफ alienation के ऊपर रोक लगा रहे हैं, लेकिन वो वैलिड है। तो कॉम्प्रोमाइज के केसेस में इस तरह की शर्तें जो है वैलिड होगी, उसमें सेक्शन 10 अट्रैक्ट नहीं होगा। Section 10 provides that where a property is transferred subject to a condition absolutely restraining the transferee from disposing of the property, the condition is void. Compromise is not a transfer of property within the meaning of section 5 of this act. Therefore, section 10 is not applicable to a compromises made in family settlement, and such a compromise is valid even if it involves any restraint on alienation. I hope कि आपको ये चीज़ क्लियर हो गई होगी। तो आप याद कर सकते हैं इस पॉइंट को कि इस तरह के क्वेश्चन प्रिलिमिनरी एग्जामिनेशन में पूछ सकता है कि जैसे सेक्शन 10 क्या कॉम्प्रोमाइज के केस में अट्रैक्ट होगा, अब आपको पता होना चाहिए ये चीज़। प्लस आपको आंसर राइटिंग में काफ़ी हेल्प मिलेगी इस तरह के पॉइंट से, क्या ये कॉम्प्रोमाइज पे जैसे अट्रैक्ट नहीं हो रहा है। जो भी हमने आपको एक इलस्ट्रेशन दिया था उसी की तरह मिलता जुलता है। और इसके बाद एक्सेप्शन हमने आपको बता ही दिया था कि लीज का case, when the condition is for the benefit of the lessor it will be valid. The lessor can always restrict the lessee's liberty of alienation. The logical reason for this exception is that a landlord should be free to choose the person who shall be in possession of his land. Thus, a condition in a lease that the lessee shall not sublet or assign, otherwise the lessor may re-enter is valid. ठीक है, उसके साथ साथ एक मैरिड वुमेन का एक्सेप्शन था। The second exception is for the benefit of, ये ऑलरेडी हम लोग बेयर एक्ट जब कवर कर रहे थे सेक्शन 10 को उसमें कवर कर लिया था। The second exception is for the benefit of a married woman not being a Hindu, Muslim और बुद्धिस्ट, क्योंकि इनके पास इनके पर्सनल लॉज हैं। So that she shall have no power during her marriage to transfer or charge the property or even her beneficial interest therein. Thus, a condition restraining alienation may be imposed when the property is transferred to married woman. तो यानी अगर आप किसी शादीशुदा औरत को कोई प्रॉपर्टी दे रहे हैं तो आप उसके ऊपर शर्त लगा सकते हैं, जिस भले ही उसमें सेक्शन 10 के खिलाफ हो, लेकिन सेक्शन 10 अट्रैक्ट नहीं होगा। If she is a widow or unmarried, no restraint can be imposed on her power of alienation. तो ये सेक्शन 10 जो था हम लोगों का कवर हो गया।